दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस की। सिंप्लीफिकेशन के ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है under root sixty three plus two, under root sixty three plus two, under root sixty three plus two, under root sixty three plus two और डॉट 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 ये जा रहा है दोस्तों अनंत तक, ठीक है। ये डॉट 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 का जो साइन होता है इसका मतलब क्या है दोस्तों, ऐसे ही ये चलता जाएगा, ठीक है, चलता जाएगा ऐसे ही, ठीक है। तो देखिए इसे करने का क्या तरीका रहता है, देखिए मैं आपको बता दूं, ऐसे क्वेश्चन मैंने एक बार आपको पहले और कराए थे। देखिए कैसे, यहाँ पर लिख देता हूँ बारह अंडर रूट बारह अंडर रूट बारह, इस तरीके से मैंने आपको दोस्तों क्वेश्चन कराए थे। यहाँ प्लस का साइन होता था या फिर माइनस का साइन होता था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ सिक्सटी थ्री प्लस टू है और यहाँ पर सिर्फ बारह है, बारह के बाद में यहाँ पर प्लस के बाद में कोई संख्या नहीं है, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते थे, इसको करते थे, इसके हम क्या करते थे, मल्टीप्लाई करते थे, ठीक है। ऐसे गुणनखंड जिनके बीच का अंतर एक आए, ठीक है, जिनके बीच का अंतर एक आए, ऐसा हम इनका गुणनखंड करते थे। तो इसका करेंगे चार मल्टीप्लाई बाई थ्री, तो कितना हो जाएगा, बारह चार तिहाई बारह हो जाएगा। तो इनके बीच का अंतर भी एक है। ऐसा हम क्वेश्चन इनका हम फैक्टर कैसे करते हैं, इनके बीच का अंतर एक आए तो चार और तीन के बीच का अंतर एक है और प्लस वाला क्वेश्चन है तो बड़ी वाली संख्या आंसर होती है, मतलब चार आपका आंसर हो जाएगा। यदि माइनस का साइन रहता यहाँ पर, ठीक है, माइनस का साइन रहता तो छोटी वाली संख्या आंसर होती, ठीक है दोस्तों। यदि यहाँ पर ये माइनस का साइन चलता जाता तो छोटी संख्या आंसर होती है, यदि प्लस का साइन होता है तो बड़ी वाली संख्या आंसर होती है। लेकिन क्या होना चाहिए, इनके बीच का जो अंतर है वो एक होना चाहिए, ठीक है। लेकिन इस क्वेश्चन में आप देखेंगे यहाँ पर आपको दो दिया गया है, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो, मतलब बारह के साथ में दो दो यहाँ पर ऐसा संख्या चल रही है। तो हमें करना क्या होगा इस क्वेश्चन में, हमें इस क्वेश्चन में क्या करना होगा, इसके भी फैक्टर करने हैं, ठीक है दोस्तों। क्या करना है, इसके भी फैक्टर करने हैं, ठीक है। अब देखिए इसके फैक्टर हमको करने हैं, लेकिन कैसे करने हैं, देखिए आपको एक चीज़ मैं यहाँ पर बताऊंगा। यहाँ पर इसके हमें फैक्टर करने हैं तो फैक्टर हो जाएगा नौ सत्ते तिरसठ हो जाएगा, क्लियर है, नौ सत्ते तिरसठ हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, हो गया नौ सत्ते तिरसठ। अब इसमें आंसर क्या होगा, प्लस वाला है तो आंसर हो जाएगी आपकी बड़ी संख्या, मतलब नौ हो जाएगा आपका आंसर। अब आप कहेंगे इनके बीच का अंतर जो है वो एक तो नहीं है, यहाँ पर तो आपके बीच का अंतर एक होता था, लेकिन मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर कॉमन करके बताता हूँ क्या बारह प्लस वन, देखिए इधर करते हैं ताकि कोई भी डाउट ना रहे, जैसे बारह प्लस वन, ठीक है, अंडर रूट बारह प्लस वन, अंडर रूट बारह प्लस वन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर वन रहता है, ठीक है, लेकिन उसे क्या करते हैं, साइलेंट कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है। जैसे कि हमने यहाँ पर इनके फैक्टर किए चार तिहाई बारह, इनके बीच का अंतर हम एक क्यों रखते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक साइलेंट रहता है, ठीक है, एक यहाँ पर साइलेंट रहता है, इसलिए हम इनके बीच का अंतर एक रखते हैं। लेकिन यहाँ पर दो दिया गया है, यदि यहाँ पर दो नहीं दिया जाता तो हमें ऐसे फैक्टर करने होते यहाँ पर जिसके बीच का अंतर एक आता, क्योंकि यहाँ पर भी क्या होता, वन साइलेंट रहता। क्लियर होगी दोस्तों बात। लेकिन यहाँ पर दो दिया गया है तो इनके बीच का अंतर हमें कितना रखना है, दो रखना है, क्योंकि यहाँ पे भी दो दिया गया है। क्लियर है दोस्तों। अब देखिए प्लस वाला है तो बड़ी संख्या आंसर, यदि माइनस वाला होता तो छोटी संख्या आंसर। तो उम्मीद करता हूँ जो डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है under root sixty three minus two. अब देखिए ये क्वेश्चन बिल्कुल पहले वाला क्वेश्चन की तरह है। क्या किया गया, सिर्फ साइन को चेंज किया गया है। पिछले क्वेश्चन में प्लस था, यहाँ पर माइनस है, तो कोई बात नहीं, यहाँ पर आप वही फैक्टर कर लीजिए, नौ सत्ते तिरसठ होता है, ठीक है। दोनों का अंतर करेंगे आपको दो मिल जाएगा, यहाँ दो दे रखा है। लेकिन जब माइनस वाला केस होता है तो छोटी संख्या आपका आंसर होती है, छोटी संख्या इसमें क्या है, सात है। यदि प्लस वाला केस होता तो क्या होता दोस्तों, आपका बड़ी जो संख्या है वो आपका आंसर हो जाती, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपने कर लिया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है under root thirty five plus two, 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 और ये भी जा रहा है दोस्तों आपका, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या करना, वही चीज़ है, इसके फैक्टर करने हैं, यहाँ पर दो किया है, इसके ऐसे फैक्टर करने हैं जिसके बीच का अंतर आपको दो मिले। तो सेवन मल्टीप्लाई बाई फाइव करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, पैंतीस होता है, सात पचास पैंतीस, और इनके बीच का अंतर कितना होता है, दो होता है, यहाँ पर आपको दो दिया गया है, ठीक है। प्लस वाला क्वेश्चन है ना, तो क्या होगा, बड़ी वाली संख्या आंसर हो जाएगी, मतलब सात आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यदि माइनस वाला क्वेश्चन होता तो क्या होता, पाँच आपका आंसर हो जाता, क्योंकि पाँच आपकी छोटी संख्या है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका under root seventy two minus under root seventy two minus under root seventy two, ये इन्फिनिटी तक जा रहा है, ये भी दे रखा है दोस्तों, इसके बटे में दे रखा है under root fifty six plus under root fifty six plus under root fifty six, ये भी आपका अनंत तक जा रहा है, ठीक है। इसके बटे में ये संख्या आपको दी गई है। तो क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर देखिए आपको माइनस के बाद कोई भी संख्या एक दो नहीं दी गई है, यहाँ भी नहीं दी गई है, तो इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर एक होता है, मैं पहले ही समझा चुका हूँ क्या होता है, एक होता है, साइलेंट होता है हमारा एक। तो इसके हमें क्या करने हैं, ऐसे फैक्टर करने हैं जिनके बीच का अंतर एक आए, ठीक है। तो इनका फैक्टर क्या होगा, नाइन मल्टीप्लाई बाई एट होगा, नौ अट्ठे कितना होता है, बहत्तर होता है, ठीक है। तो इनके बीच का अंतर क्या होगा दोस्तों, एक होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक आपका साइलेंट है। इनके बीच का अंतर क्या होगा, एक होगा। तो आप देखेंगे नौ का और आठ के बीच का अंतर क्या है, एक दे रखा है, तो नौ अट्ठे बहत्तर। माइनस वाला है ना, तो छोटी संख्या आपका आंसर होगी। क्या होगी दोस्ती, छोटी संख्या मतलब आठ। क्लियर है। अब इसे देख लेते हैं 56 को, इसके भी हमें क्या करने हैं, फैक्टर करने हैं जिसके बीच का अंतर एक आएगा, क्योंकि यहाँ भी एक दे रखा है लेकिन पर वो साइलेंट है, ठीक है। तो आप यहाँ पर चेक करेंगे आठ सत्ते कितना होता है, आठ सत्ते आपका छप्पन होता है, और इनके बीच का अंतर भी एक है, लेकिन ये प्लस वाला केस है तो क्या है आपकी बड़ी संख्या आंसर होगी, ठीक है। तो इसके बटे में ये आएगा ना, तो इसका आंसर आया था आपका आठ, इसके बटे में भी कितना आएगा, आठ आएगा, क्योंकि बटे है आठ से आठ कैंसिल हो जाएगा, एक आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों यहाँ तक बात। ऊपर कितना आया था आपका आठ, नीचे भी कितना आया है आठ आया है, तो आठ से आठ कैंसिल, एक आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट आपको पहले था तो क्लियर हो गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।